उज्वल भारत नियूज देश की पेखरावाज अपने अंदाज नमस्कार उज्वल भारत नियूज में आप सभी का स्वागत हैं राश्ट्रे स्वच्टा कार्मीक आयोक की उपाध्यक्ष अंजना पवार ने जिले में सभाई कर्मियों की स्थिथी की समिक्षा की बैठक में सुरक्षा कीट आवास चिकिस्टा शिवीर आदी आवशिक सुविधाओ की समस्याओ और सही विस्ता के लिए सुझाओ दिये गए अंजना पवार जी ने कहा कि भारा सरकाने हाल ही में 12 एप्रिल को उमर गाओ के 16 सुंबा में सिवर सफाई के दौरान कोई तरास्दी के सम्मंद में वलसर जिले का दौरा किया और सभागार में समिक्षा बैठक की कलेक्टर कारेले के बैठक में सफाई कर्मियों एवं उनके आश्रीतों के सामाजिक आर्थिक एवं शैक्षनिक जीवन उनके पूर्णावास हेतु स्वरोजगार योजना एवं सिवर में दम घुटने से सफाई कर्मियों के मौत की घटना का अध्यन करने के लिए सफाई क सेवन सुक्ष्म रुन वित योजना के साथ हित ग्राहियों को एक लाख रुपे का सहेता चेक भी वित्रिद किया गया बैठक में आयोक के उपाध्यक्ष ने कहा कि प्रत्यक नगरपाली का द्वारा सफाई कर्मियों को सुरक्षा किर्जिस में दस्ताने वर्दी मौसम के अन सेवा निर्वित कर्मचारियों को पेंशन वर्ग्रेजोशन समय पर मिल जा रहा है या नहीं सेवा निर्वित कर्मचारियों को पेंशन प्रदर्शन वेतन वर पीएफ समय पर जमा हुआ है या नहीं साथ ही आवास आदी की सुविधा की भी समिक्षा की गई साथ ही इन सफ दे़ेक सफाई कर्मचारे की सब्दाने चेंजिक करने के लिए प्रत्यक सफाई CHारी के आई कार्यों के यह करने का भी सुझाव दिया गया साथ ही सतर्क रहने की रस्यत दीता की भविश्य में उमरगाओं में हुई त्राजदी दोबारा ना हो उन्होंने आगे कहा कि सफाई कर्मचारी अपने स्वास्त को जोखिम में डालका सफाई का महतरिं काम करते हैं इस काले के लिए उनका परय MST Act 2013 के तहट किसी कर्मचारी को नाले में घुसकर सफाई का काम करना दंडनिय अपराद माना गया है इसलिए इस Act के तहट सफाई का काम किया जाना चाहिए भरा सरकार के सामाजिक नियाय और अधिरिक्ता मंद्राले के अधीन स्वच्चता आयोग सफाई कर्मचारी के आश्रितों के आर्थीक सामाजिक और शेक्षणिक सिथियों में सुधार के लिए काम करता है इसके लिए आयोग एक नया विविशाई शुरू करने के लिए 1,0 क्लिटर श्रीप्रागरे जी ने भी कहा कि उबसभपति द्वारा दिये गए सुझावों के संबंद में प्रशनषनिक विवस्था सफाई कर्मियों की साहेता के लिए आवशक गदब उठाएगी तथा प्रत्यक तीन महां में उने वाली बैठक में सफाई कर्मियों की समस्थ प्रश्णों का भी समाधान किया जाएगा में जिला विकास अधिकारी श्री मनिश गुर्वानी जी रेजिदेंट अपर समाहर्ता श्री अनुश्वा ज्या प्रोबेश्णरी आई एस निशाच ओधरी जी पुलीश उपाधिक्षक एके वर्मा वलसार धरंपुर के प्रांध अधिकारी उपस्तित रहे सफाई कर्मचारी एक ऐसा वर्ग है जो पूरे जिले पूरे गाउं पूरे शहर के हर कोने कोने से जो गंदगी उसे उठाकर हमारे इस नगर को साफ सुत्रा रखने का सकरात्मक प्रयास करते हैं जो गंदगी हम फैलाते हैं उन्हीं गंदगी को वे हातों से उठाकर कच्रे के डिब्बे में डाल कर हर जगह साफ सुत्रा रखने का वे एक महत्वपूर्ण कार्य करते हैं हर सफाई कर्मचारी का सम्मान होना महत्वपूर्ण बात है सम्मान में प्रधान मंत्री जी ने जो सपना देखा है स्वच्छ भारत का सपना देखा है अंतिन पंक्ती में बेठे इस करमचारी वर्ग के लिए समेधन शीलता का सपना देखा है उसको हम तभी पूरा कर सकते हैं जब हम खुद समेधन शील रणे इनके प्रति ये समाज, ये करमचारी वर्द कोई बड़ी बड़ी चीज़े नहीं मानता है थोड़ी सी उनकी मूलबूत समश्याएं उनको फूरा कर दें और थोड़ा सा सम्मान उन्हें दे दें, वो उसी में खुश रहते हैं तो हम इन लोगों को सम्मानित करें रश्यस्ती पत्र दें इसमें इन्होंने जो काम किया है उसके लिए इनका होसला जब हम बढ़ाएंगे तब भी तो आगे और काम होगा तो इनके लिए देखे अधिकारी और करनचारी तो दोनों एक दूसरे के तूरब बढ़ा चैनल के साथ जुड़े रहिए देखते रही उजवल भारत न्यूस देश की प्रकर आवाज सीवा भटाचारिया वलसार से धन्यवाद चैनल को लाइक करे शेर करे सब्सक्राइब जरूर करे और हां कमेंट डालना मत भूलेगा क्यूंकि आपका साथ ही हमारा विकास है सब का साथ सब का विकास सब का विश्वास धन्यवाद गुजरात के वलसार जिले में मीटिंग थी देगे रास्ट्री सफाई करमचारी आयोग जो होता है वो सफाई करमचारी मैन्वल इसक्वेंजर्स और उनके जो आश्रीत होते हैं उनका सामाजिक आर्थिक एवं शेक्षनिक पुनर्वास हम कैसे कर सकते हैं उनका हम समश्याओं से हम कैसे उनको छुटकारा दिला सकते हैं इसका अध्यान करने के लिए आयोग देश के प्रतियक राज्यों में जाता है मैं धन्यवाद देना चाऊंगे हमारे देश के प्रधान मंत्री जी का जिनोंने अपने सर्वच्य पदी की शुरुवाद स्वच्य भारत मिशन से करी जिनोंने इस अंतिम पंक्ती में बेठेवे सामाजिक वर्ग का बहुत समवेदना से विचार किया जिन पर जिनको इतना सम्मान दिया देश में कई जगे सीवर में डेठ होती है जो की MS Act के बिलकुल ही खिलाफ है MS Act 2013 जो होता है वो मेन्वल इसक्वेंजिंग के उपर बना हुआ है किसी भी व्यक्ति को सीवर में बिना किसी संसाधन के नहीं उतारा जाना चाहिए अगर कोई इस तरह के का काम करता है तो वो सजा का मतलब दोशी है और उसको सजा का प्रावधान भी है पीडित परिवार को सुप्रीम कोर्ट के आदेश के अनुसार 10-10 लाग का अंशिक योगदान दिया जाता है राशी दी जाती है लेकिन क्या इस से किसी परिवार को हम चला सकते हैं 10 लाख रुपे से जीवन चलाना मुश्किल है तो इस तरह की कोई दुरगट ना हो ही ना ऐसा काम किया जाए और जो प्रतियक नागरिक का ये कर्तव ये बनता है कि उस चीज को सीरियसली लें चाहे वो रास्ते चलते हो चाहे अधिकारी हो चाहे जो काम करने वाला उतरने वाला व्यक्ति हो चाहे कोई भी करमचारी हो कोई भी व्यक्ति हो उसको अपने मन में सवेदना रखनी चाहिए अपनी जिमेदारी का एहसास होना चाहिए कि इस थरीके का कार्य कहीं भी होते देखें तो उसको रोकें तबी इस देश से मेनवल इसक्वेंजिंग का नामक जो ये चल रहा है वो खतम हम कर पाएंगे आज मीटिंग हुई है मीटिंग में सफाई करमचारियों की समश्याओं से के बारे में हमने डिसकस किया सफाई करमचारियों की बहुत छोटी-छोटी मूल बुद समश्याओं होती है उसमें जैसे रहने के लिए घर नहीं है तनखा टाइम से नहीं मिलती है यूनिफोर्म ठीक से मिलनी चाहिए और उनको जो रिटायर होने के बाद में जो उनकी ग्रेजूटी वगएरा बनती है वो टाइम से मिलनी चाहिए आज यह सारा डिसकस हुआ है और प्रशासन्य में और सबने सयोग करा है कि हम इस चीज पर अब अमल करेंगे और हम टाइम से उनको पैसा देंगे टाइम से हम उनको मूलबुद सुविधा है जो उनको मिलनी चाहिए वो देंगे इसके अलावा मैंने अपनी तरफ से एक प्रसाव रखा है कि जो भी सफाई करमचारी हैं उनके जो आई कार्ड हैं उनमें ब्लड ग्रूप मेंशन करवाईए ताकि कोई भी गटना दुरगटना हो तो उनको फर्स टेड मिल सके इसके अलावा सफाई करमचारीयों के जो भी हाजरी जहां होती अटेंडेंस होती वहाँ पर टू रूम सेट बनना चाहिए चेंजिंग रूम जहां महिलाओं का अलग और पूरुष का अलग ताकि वह वहाँ दो गड़ी बेटके खाना खा सके चाई पी सके या रेस्ट कर स रखें इसके लिए भी यहां पर मैंने बोला है और बहुत जल्दी उस चीछ पर भी अमल होगा